श्री राधे राधे। भगवान की अनन्य भक्ति में बहुत महान शक्ति होती है। जिस किसी व्यक्ति के अंदर भगवान की अनन्य भक्ति प्रकट होती है, उसके द्वारा असंभव कार्य भी संभव हो जाते हैं और ठाकुर जी उसके जीवन में चमत्कार ही चमत्कार भर देते हैं। बस आवश्यकता है अनन्यता की। प्रभु के ऊपर भरोसा हो, प्रभु की सच्ची अनन्य भक्ति हो, प्रभु से प्रेम हो, तो कुछ भी असंभव नहीं होता है। बड़े बड़े संकट एकदम आनंद के साथ समाप्त हो जाते हैं। अर्थात उसके जीवन में सूली भी फूल बन जाती है। ऐसा ही विचित्र चरित्र है श्री भानुदास जी महाराज का। ये महाराष्ट्र के एक महान भक्त हुए श्री भानुदास जी। एक ऋग्वेदी ब्राह्मण थे और दामाजी पंत की कथा जो आप सुन चुके हैं, उन्हीं दामाजी पंत के समकालीन थे। इन्होंने भी संवत 1525 से संवत 1532 का भयंकर अकाल देखा था। इनके कुल में विट्ठल भगवान की उपासना परंपरा से चली आई थी और इनका यज्ञोपवीत संस्कार समय से हुआ, दस वर्ष की अवस्था के पहले ही हो गया। तो गायत्री का इन्होंने पुरस्चरण करना शुरू किया और धीरे धीरे सूर्य भगवान में इतनी भाव भक्ति हुई कि सूर्य की उपासना करने के लिए ये एक मंदिर के तहखाने में बैठ कर के सात दिन तक निरंतर सूर्य की आराधना की और आठवें दिन भगवान सूर्य देव रूप में प्रकट होकर इनके सम्मुख खड़े हो गए और इसीलिए इनका नाम भानुदास हुआ। भगवान सूर्य देव ने कृपा की और इनको ज्ञान भी दिया और भगवान की भक्ति भी दिया। महाराज, इतना भाव हुआ विट्ठल भगवान के चरणों में इनका कि सूर्योपासना तो पीछे रह गई, विट्ठल की उपासना ने ही संपूर्ण हृदय में स्थान प्राप्त कर लिया। विवाह भी इनका हुआ और वंश भी चला।
और ये भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इन्हीं के वंश में आगे चल कर के महान संत एकनाथ जी महाराज हुए थे, जिनका चरित्र आप सुन चुके हैं, जिनके यहाँ बारह वर्ष तक भगवान विट्ठल श्री खंडिया नाम के नौकर बनकर के रहे थे। इतने ऊंचे भक्त हुए एकनाथ जी महाराज। उन्हीं एकनाथ जी के ये पूर्वज थे श्री भानुदास जी, जिनकी कथा इस समय आप सुन रहे हैं। ये परिवार वाले थे, घर में अपनी एक छोटी सी दुकान रखते थे। आठवें दिन घोड़े पर कपड़े लाद करके और आसपास के गांव में बेच आते थे। जो मिल जाता था उसी से निर्वाह भी कर लेते थे। लेकिन इनका स्वभाव था कोई भी चालाकी नहीं करना, व्यापारिक कोई चतुराई नहीं करना, झूठ कभी बोलना नहीं। इनकी चतुराई से हीन सच्चाई देख करके व्यापारी लोग कहते थे कि ये कुछ नहीं कमा पाएंगे, ये तो झूठ बोलना ही नहीं चाहते, ईमानदारी और सच्चाई से जीवन इनका है, कौन कैसे पैसा कमाएंगे। और दो बार इनको घाटा भी लगा, पर महाराज इन्होंने अपने सत्य व्रत छोड़ा नहीं। और इनकी सच्चाई देख करके बाद में इनकी ऐसी साख जमी कि सब ग्राहक इन्हीं दुकान, इन्हीं की दुकान से खरीदते थे। और इतना ग्राहक आने लगे, इतनी ज़्यादा मात्रा में ग्राहक आने लगे कि धन अपार इनके पास आने लगा। बहुत धन आने लगा, तब भी इन्होंने अपने जीवन में कुछ गड़बड़ी नहीं आने दिया। ये बहुत बड़े धनी हो गए, लेकिन फिर भी भगवान की भक्ति में उसी तरह से लगे रहे, पहले की तरह से। निरंतर प्रभु को स्मरण करना, नाम स्मरण करना, सदग्रंथों का पाठ करना। और व्यापार में नाम होने के बाद भी इनकी पूजा भक्ति में किसी प्रकार की कमी नहीं आने पाई। आषाढ़ महीने की एकादशी में जो यात्रा, जिसको वहाँ महाराष्ट्र में बारी बोलते हैं, वह इनकी कभी छूटी नहीं। ये सारा बिजनेस अपना छोड़ करके आषाढ़ की एकादशी की बारी में जाते थे, जो पैदल यात्रा होती है। और धीरे धीरे इनको लोगों ने केवल व्यापारी ही नहीं, एक महान भक्त के रूप में देखना शुरू कर दिया। पंढरपुर की यात्रा में इनका बड़ा नाम हो गया, लेकिन ये नाम नहीं चाहते थे, तो प्रभु की आराधना में ही तन्मय थे। भगवान विट्ठल से इनका प्रेम अद्भुत था। भक्त लोग जान गए कि ये सच्चे प्रेमी हैं प्रभु के। और उन्हीं दिनों की बात है, दक्षिण में एक विजयनगर है आंध्र प्रदेश में, अब विजयनगरम बोलते हैं उसको। वो विजयनगर का जो राजा था वो महापराक्रमी था, उसका नाम था कृष्ण राय। वो महाबली महापराक्रमी जो राजा थे वो अपने साम्राज्य का चतुर्दिक विस्तार करना चाहते थे और उसकी सर्वांगीण उन्नति भी हुई। ये कृष्ण राय राजा एक बार विट्ठल भगवान के दर्शन के लिए विजयनगर से पंढरपुर आए। उस समय रेल नहीं चलती थी, बसें नहीं चलती थी, लेकिन फिर भी धर्मात्मा राजा कृष्ण राय जी आए और दर्शन करने के बाद उनके मन में पता नहीं कहाँ से ये भावना आ गई कि पंढरपुर के पंढरीनाथ अर्थात विट्ठल भगवान को मैं अपने राज्य में ले चलूं। और इतनी बड़ी फौज के साथ राजा आया था कि पंढरपुर की जनता कुछ बोल ही नहीं सकती थी। और वो विट्ठल भगवान के स्वरूप को अर्थात श्री पंढरीनाथ महाराज विट्ठल भगवान के श्री विग्रह को वो राजा अपनी राजधानी में विजयनगर ले गया। और जिस समय ले गया उस समय पंढरपुर में दर्शनार्थियों की भीड़ नहीं चल रही थी, कोई पर्व का समय नहीं था। उसके थोड़े ही दिन बाद आषाढ़ की एकादशी आई, जब भक्त लोग यात्रा ले लेकर के पंढरपुर आए और पंढरपुर में आने पर उन लोगों को पता चला कि मंदिर में श्री विट्ठल भगवान नहीं है और सब बहुत दुखी हुए। भक्तों ने यह संकल्प किया प्रभु के प्रेम के कारण कि हम मंदिर से वापस नहीं जाएंगे जब तक हम लोग भगवान का दर्शन नहीं प्राप्त कर लेंगे। सब भजन कीर्तन में लग गए। उन्हीं भक्तों में ये भानुदास भी थे जिनका चरित्र आप सुन रहे हैं। और उन्होंने पता कर लिया कि विजयनगर का राजा कृष्ण राय विट्ठल भगवान को उठा करके अपने राज्य में ले गया। भानुदास जी महाराज ने कहा, मैं भगवान को निश्चित लेकर के आऊँगा, आप भक्त लोग हमको आशीर्वाद दीजिए, भक्तों का आशीर्वाद प्राप्त करके मैं ये कार्य कर लूँगा। प्रभु की कृपा मेरे ऊपर है और आप भक्तों का आशीर्वाद है, इसलिए निश्चित ये कार्य संपन्न हो जाएगा। बहुत ही विनम्रता के साथ भक्तों को साष्टांग दंडवत करके भगवान की जय बोल करके विजयनगर के लिए भानुदास जी महाराज चल पड़े। और वो पंढरपुर से विजयनगर इतनी दूर की यात्रा करने के बाद मंदिर के समीप आधी रात में गए और दरवाजों दरवाजे में तो ताले लगे थे। राजा ने बहुत कड़ी व्यवस्था की थी कि कोई बाहर का आदमी ना आने पावे, पर भगवान जब चाहते थे तो कौन रोक सकता है। जितने पहरेदार थे सब सो गए।
दरवाजे में लगे हुए ताले अपने आप खुल गए और भानुदास जी मंदिर में घुस करके भगवान के सम्मुख जाकर उपस्थित हो गए। महाराज, भगवान के गर्भगृह का दरवाज़ा भी खुल गया, अपने आप बिना हाथ लगाए, और भानुदास तो भगवान के चरणों में साष्टांग गिर करके और जोर जोर से रोने लगे। अपने प्रेमाश्रुओं से प्रभु के चरणारविंद को स्नान करा दिया और हाथ जोड़कर कहने लगे, भगवान अब हमारे साथ चलिए और आपके बिना हम लोगों का जीवन असंभव है, हम सब भक्त लोग मर जाएंगे आपके बिना, इसलिए आप चलिए हमारे साथ, मैं आपको लेने के लिए आया हूँ। प्रभु ने जब उनका प्रेम देखा विट्ठल भगवान ने, तो विट्ठल भगवान साक्षात प्रकट होकर के बड़े प्यार से भानुदास को गले लगाए और अपना अत्यंत कीमती नवरत्न हार जो कि राजा ने पहनाया था विट्ठल भगवान को, वो विट्ठल भगवान ने अपने गले से निकाल करके भानुदास जी महाराज को पहना दिया। किंतु आगे की लीला ठाकुर जी ने बहुत ही अद्भुत की। कहाँ तो अपना ही नवरत्न हार अपने हाथ से ही गले से निकाल कर पहनाया था भक्तराज भानुदास को, और कहाँ इसके बाद ठाकुर जी ने ऐसी अटपटी लीला की जो समझ में आना मुश्किल है। उसके बाद ये हुआ कि पहरेदार जग गए और पहरेदारों ने पकड़ लिया भानुदास को और गले में वो अत्यंत कीमती नवरत्न हार जो था वो भी पकड़, वो भी पहने हुए पकड़ लिया और सिपाही लोग पकड़ करके राजा के पास गए। राजा से सिपाहियों ने कहा, राजा तो भानुदास को जानता नहीं था, राजा से सिपाहियों ने कहा, महाराज ये चोर है और विट्ठल भगवान के पास चोरी से पहुंच गया था और हम लोग जान नहीं पाए कैसे पहुंच गया और भगवान का हार चुरा लिया है और हो सकता था कि ये विट्ठल भगवान को भी चोरी से कहीं ले जाता। महाराज राजा ने आज्ञा दिया कि इस चोर को सूली पर चढ़ा दो। भानुदास को सूली पर चढ़ाने की आज्ञा हो गई और तब जब सूली के पास लेकर के चले हैं सिपाही लोग, तो भानुदास ने श्री विट्ठल भगवान को पुकार करके कहा कि चाहे आकाश टूट पड़े, ब्रह्मांड फट जाए, चाहे मेरा नाश हो जाए, कुछ भी हो, लेकिन हे विट्ठल भगवान, मैं आपके अलावा अन्य किसी का आश्रय नहीं पकड़ सकता हूँ। मैं आपके अलावा और किसी को जानता नहीं हूँ विट्ठल प्रभु, मैं तो आपकी ही प्रतीक्षा करूँगा और आपकी प्रतीक्षा ही कर रहा हूँ, आपकी प्रतीक्षा आगे भी मैं करता रहूँगा और आपके अलावा दूसरी की ओर मैं नहीं देखूँगा, मुझे आपका ही संपूर्ण भरोसा है। बड़े भाव के साथ विट्ठल भगवान को पुकार करके आंखों से आंसू गिराने लगे।
महाराज इतना भाव विभोर होकर तन्मय हुए कि जब सूली के पास वो पहुँचे तो प्रभु ने चमत्कार कर दिया और सूली के निकट पहुँचने पर जब चढ़ाए जाने के लिए तैयारी हो रही कि उठाकर सूली पर चढ़ा दिया जाए और उनके प्राण निकल जाएं, उसी समय सूली जो बहुत ही तीखी नोक वाली लोहे की गड़ी हुई थी, मोटी सी सूली, ऊपर पतला सा नोक और नीचे खूब मोटा, उसी सूली में सबके देखते देखते ही छोटे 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 पत्ते निकलने लगे, हरे हरे, और फिर लाल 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 फूल निकलने लगे और वो उसमें छोटे छोटे फल निकलने लगे और सबके आंखों के सामने ये चमत्कार हुआ कि वो विशाल लोहे का दंड जो सूली का था वह एक बड़ा ही सुगंधित मनहर पुष्प फल से आच्छादित एक वृक्ष बन गया। और जब राजा ने ये चमत्कार देखा, राजा के मंत्रियों ने, सिपाहियों ने और फौज के अधिकारियों ने ये चमत्कार देखा तो राजा समझ गए कि अरे ये तो कोई अद्भुत भगवत भक्त हैं, ये कोई महान सिद्ध सत्पुरुष हैं, ये कोई चोर नहीं है। और ये ज्यों ही समझ में आया, राजा चरणों में गिर गया। राजा चरणों में गिर करके रोने लगा और क्षमा मांगने लगा, चरणों में लोटने लगा और कहने लगा, महाराज आप जो भी हैं महान संत हैं, आप जो भी हैं भगवान के अच्छे सच्चे भक्त और सत्पुरुष हैं। मुझसे बहुत गलती हुई जो सूली पर चढ़ाने के लिए मैंने आज्ञा दिया था। अब आप मुझे क्षमा कर दीजिए और आप आज्ञा करिए मुझे क्या करना है, आप किस कार्य से प्रसन्न होंगे वही कार्य मैं करने को तैयार हूँ। तब भानुदास जी ने राजा से कहा, मैं विट्ठल भगवान को पंढरपुर ले जाने के लिए आया हूँ। मैं विट्ठल भगवान की आज्ञा से ही अंदर घुसा हूँ। सारे आपके पहरेदार सो गए, सब ताले अपने आप खुल गए। ये प्रभु की आज्ञा के कारण ही तो है। जब उनकी इच्छा नहीं होती तो पहरेदार क्यों सोते, उनकी इच्छा नहीं होती तो ताले क्यों खुलते। सब भक्त पंढरपुर में रो रहे हैं विट्ठल के दर्शन के लिए, और विट्ठल भगवान की इच्छा से ही मैं उनके चरणों में पहुंच पाया हूं और उन्होंने खुद मुझे नवरत्न हार पहनाया है। और अब मैं उनको ले जाने के लिए, राजा मैं तुझसे कह रहा हूँ कि तू मुझे विट्ठल भगवान को दे दे और मैं ले करके जाऊँ।
राजा इतना प्रभावित हुआ कि राजा ने रत्नों से जटित पालकी मंगाई और उसमें स्वयं विट्ठल भगवान को अपने हाथ से बैठवाया और एक विशाल फौज की पलटन साथ में दिया, जिससे रास्ते में कोई बाधा न पड़े। और भानुदास से प्रार्थना किया, आप मुझे माफ़ करना, आपकी इच्छा अनुसार व्यवस्था मैंने कर दिया है, बड़े ठाट बाट के साथ भगवान को आप लेकर के जाइए। भक्तों, आषाढ़ की एकादशी से लगातार कीर्तन करते हुए भक्तों का समुदाय पंढरपुर में पड़ा हुआ था कि भानुदास जी महाराज गए हैं, वे लेकर के ठाकुर जी को आएंगे। तो वो पहली बारी होती है जो आषाढ़ की होती है तो तीर्थ यात्रा, और दूसरी जो यात्रा कार्तिक में एकादशी को होती है, उस यात्रा के ठीक पहले भगवान को लेकर के भानुदास जी महाराज इतनी दूर से यात्रा करते हुए, विजयनगर आंध्र प्रदेश में है और पंढरपुर है महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश से पंढरपुर और ठाकुर जी को लेकर के आ गए। कार्तिक की एकादशी की बारिश से पहले आ गए और उस तब से इसी उपलक्ष्य में पंढरपुर में कार्तिक एकादशी को बहुत विशाल समारोह होता है। भगवान की बहुत सुंदर शोभा यात्रा निकलती है। और मैंने जैसा भी बतलाया आपको कि इतने महान भगवत भक्त भानुदास जी थे कि इन्हीं के वंश में आगे चल करके भगवान के परम प्रिय भक्त एकनाथ जी महाराज हुए हैं, जिनका चरित्र आप पहले सुन चुके हैं। ये भानुदास भगवान के इतने प्रिय भक्त हुए कि बस भगवान विट्ठल ने इनको अपने गले से लगा करके कहा, आपने मेरे लिए इतना कष्ट झेला, अपने को समर्पित किया, मेरे लिए इतना कठिन कार्य किया जो कोई कर नहीं सकता था, तो अब आप मेरे पास रहिए। भानुदास को भगवान ने अपने विट्ठल भगवान ने अपने चरणों में ही वहीं पंढरपुर में ही रोक लिया और वो पूरे जीवन पंढरीनाथ भगवान की सेवा में समर्पित भक्त होकर के जिए और भक्तों के भी प्रिय हुए, भगवान के भी प्रिय हुए। ऐसे महान संत भक्त थे श्री भानुदास जी महाराज। जय श्री राधे राधे राधे।